हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल study point में। तो आज फिर से Sanskrit की क्लास होने वाली है और टॉप तीस प्रश्न यहाँ पर रखे हुए हैं। और गाइज आप लोगों को बताना है कि आपका तीस में से कितना स्कोर रहा है, आप लोगों को बताना है कमेंट सेक्शन में। प्रत्येक क्वेश्चन को बारीकी से समझिए, अच्छे से देख लीजिएगा ताकि आप लोगों को एग्जाम में प्रॉब्लम ना आए। सिंपल क्वेश्चन ही रखे हैं, ज़्यादा कुछ हार्ड क्वेश्चन नहीं रखे हैं। पैडागोजी के क्वेश्चन भी कुछ इसमें इन्वॉल्व किए हैं मैंने। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को पहले ही लाइक कर दें, अच्छा रहेगा। साथियों, वद प्लस कत्वा रूप बनेगा। तो मैं आप लोगों के लिए जो ऑप्शन है वो आ, नहीं पढ़ने वाला हूँ, आप लोगों को समय दूंगा और प्रत्येक क्वेश्चन को समझाऊंगा। चलिए <clears throat> वद प्लस कत्वा रूप बनेगा। चलिए आंसर दीजिए साथियों। आंसर होगा उदित्वा, यानी कि तीसरा ऑप्शन होगा। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूंगा, वद जो होता है आपका कैसे बनता है, मैं लिख देता हूं यहां पर संप्रसारण, प्रसारण, ठीक है। वद को हम लोग संप्रसारण उ, उ होकर सेठ धातु है, और देखिएगा सेठ धातु से बनता है आपका, ये बनता है उदित्वा, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। इसके बाद होगा क्वेश्चन आपका सोढ़वा। सोढ़वा शब्द में प्रकृति और प्रत्यय बताना है आपको, प्रकृति भी बतानी है और आपका प्रत्यय भी बताना है। चलिए बेहतरीन प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, गुड, शाबाश। तो इसका जो आंसर होगा पहला ऑप्शन होगा सह प्लस कत्वा। देखो ये जो होगा आपका, अगर मैंने कहा शह को ओकार आदेश होकर सोढ़वा बनेगा आपका, ठीक है। शह को ओकार आदेश होकर जो आपका सोढ़वा बनता है, यानी कि पहला ऑप्शन आपका हो जाता है। विसर्गों का उच्चारण स्थान बताना है आपको। विसर्गों का उच्चारण स्थान क्या होगा? बहुत बढ़िया प्रश्न है, सिंपल प्रश्न मैं कह सकता हूँ इसको। आ, वैसे मैंने हिंदी जब पढ़ाई थी आप लोगों को, अच्छे से आप लोगों की हिंदी हो गई होगी, मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर कर दी थी हिंदी में। उसी तरह से आप लोगों का विसर्ग भी इसी में हो जाएगा। जैसे आप लोगों ने पढ़ते हैं कि अकु विसर्जनियाम कंठ है, ठीक है, यानी कि विसर्ज विसर्ग का प्रयोग जो होगा वो कंठे में आपका प्रयोग होगा, पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, मैं का उच्चारण स्थान क्या होगा साथियों? मैं का उच्चारण स्थान क्या होगा? बिल्कुल सिंपल प्रश्न है आपके, मैं कई बार आप लोगों को बता चुका हूं, ठीक है। मैं, बेहतरीन प्रश्न है आपका, जी हाँ। देखिए कुछ लोग, देखो मैं आपको बताता हूं, देखिए जैसे मैंने लिखा उ, प, फ, ब, भ और मैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, उ प उ प फ ब भ म, ये आपके क्या होते हैं, उपध उपधीय मानीय का उच्चारण स्थान जो होता है आपका ओठ ओष्ठ होता है, यानी कि होठों से बोले जाते हैं आपके ये। ठीक है, क्या होते हैं होठों से, जैसे कि मैं मैं दोनों होठ लगे, भ ब प फ उ, ठीक है, क्या होते हैं, ओष्ठ होते हैं। अब देखिए अगर आप लोगों से पूछा जाएगा, सिंपल सी बात है, मैं का जो उच्चारण होगा आपका ओष्ठ हो जाएगा, है ना। 64 में आपका जो होगा ओष्ठ होगा, लेकिन थोड़ा सा और समझ लीजिए आप लोग कि मैं का उच्चारण स्थान इतना तो मैंने आपको बता दिया, उ प फ ब भ मैं। ठीक है, अगर मैं बात करूंगा अंग है, अंग है, एक होता है मैं, अंग है, अण और न। ठीक है, इसका उच्चारण स्थान आपका नासिक्य से भी होता है, ध्यान रखिएगा, नासिक्य से भी होता है, यानी कि जो पंचमाक्षर इसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, तो अब आप बताइए कौन सा हो गया भाई, बी भी हो रहा है, सी भी हो रहा है, तो हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ पर आंसर, डी लगाएंगे कि नहीं लगाएंगे? I hope आप लोग समझ गए होंगे, नहीं समझे तो मैं फिर से बताऊं। देखिएगा, क ख ग घ अंग, यानी कि पंचमाक्षर, ये पांच अक्षर जो होते हैं, पंचमा अक्षर होता है आपका नासिक्य होता है कचर तप में। जो आपके आ, आ, हिंदी की अगर मैं बात करूंगा तो पच्चीस होते हैं आपके, आ, तो इसमें देखिए पंचमाक्षर जो होता है आपका नासिक्य होता है, तो ये आपका जो होगा डी नंबर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है, स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं होगा साथियों, देखते हैं क्या होगा। अच्छे से आंसर दीजिए, सभी लोग लाइक कर दीजिए जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है, निगेटिव आप लोगों से साथियों पूछा गया है। ठीक है, देखो स्वर्ण का पर्यायवाची देखो कनक हो जाएगा स्वर्ण का पर्यायवाची, ठीक है, हेम हो जाएगा साथियों, कंचन हो जाएगा, लेकिन आपका जो है ना नग, ये नहीं होगा, है ना। नग किसके लिए हम लोग लगाते हैं, पहाड़, ये आपका पहाड़ का होगा पर्यायवाची अगर नग, नग का आप पूछेगा तो डी नंबर होगा। इसके बाद क्वेश्चन बनेगा आपका कि विधि का विपर्यय क्या होगा, विधि का विपर्यय क्या होगा। कुछ क्वेश्चन इसमें हिंदी के इन्वॉल्व भी हैं दोस्तों, बट अच्छे से हम लोग करेंगे। जैसे जैसे हमारी संस्कृत की वीडियो आगे ग्रोथ करेगी वैसे वैसे उसका स्कोर जो है ना, या जो हार्ड लेवल है वो आता रहेगा आपका। देखिए 66 की बात करेंगे हम लोग, सही आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, निषेध। क्या होगा, निषेध होगा आपका। ठीक है, शाबाश। आगे बात करेंगे साथियों हम लोग, मनस शब्द में लिंग कौन सा होगा।
देखो, अगर मैं हिंदी की बात करता हूँ, हिंदी में दो लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, ठीक है। अगर Sanskrit की बात करेंगे, Sanskrit में तीन होते हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और कौन सा होता है एक आपका तीसरा लिंग होता है आपका नपुंसक लिंग, जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो 67 की जो आ, हम लोग बात करेंगे, आंसर हो जाएगा नपुंसक लिंग। मनस शब्द में जो लिंग होगा वो आपका नपुंसक लिंग ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से सर्वोत्तम कथन कौन सा होगा? यानी कि इनमें से आप लोगों को सबसे बेस्ट कथन देखना है। एक अच्छा अध्यापक, एक अच्छा अध्यापक क्या है साथियों? अध्यापन के लिए व्याख्या विधि का प्रयोग करता है, विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है, सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है या विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। साथियों, एक अच्छा अध्यापक वह है जो छात्रों को सीखने के लिए प्रेरित करता है। आंसर होगा डी नंबर। इसके बाद जो क्वेश्चन रहेगा आपका 69 नंबर कि बालकों में Sanskrit भाषा के स्वाध्याय की आदत के विकास का जो सर्वोत्तम तरीका होगा वो क्या होगा? पहला होगा उपयुक्त स्थान, छात्रों को पढ़ने को कहना, छात्रों से बिल्कुल बात न करना, छात्रों के सामने स्वयं पढ़ना। ओके, वैसे मुझे ऑप्शन पढ़ने नहीं थे, चलिए फिर भी आंसर होगा डी नंबर आपका। 69 का जो आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर हो जाएगा। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर पैडागोजी का इस तरह का, निम्नलिखित में से क्या भाषा शिक्षण का सिद्धांत है? साथियों, अगर आप लोग सी टेट की बात करेंगे, सी टेट में हिंदी का क्वेश्चन नहीं आएगा बिल्कुल भी, ये आपके यूपी टेट में पूछता है ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। सी टेट में जो क्वेश्चन पूछेगा वो केवल और केवल Sanskrit में पूछेगा और आपकी जो वीडियो लेवल है वो बढ़ता जाएगा रोजाना, ठीक है। कल कुछ और लेवल होगा, अगले दिन कुछ और लेवल होगा, सही है। सत्तर की हम लोग बात करेंगे, आंसर होगा डी नंबर इसका। चलिए अब हम लोग बात करेंगे कि किसी बालक के किसी बालक के लिए भाषा सीखने की आधारभूत इकाई क्या होती है। आधारभूत इकाई क्या होती है साथियों? देखिएगा, ये होती है आपकी अक्षर ज्ञान। अक्षरों का ज्ञान जरूरी है दोस्तों, है ना। तो डी नंबर नहीं होगा आपका, सी ही होगा। इसके बाद होगा आठ को पुल्लिंग में क्या कहेंगे? आठ को पुल्लिंग में क्या कहेंगे साथियों? 72 नंबर। साथियों बहुत बढ़िया है। पुल्लिंग की बात की है हम लोगों से, आठ को पुल्लिंग में अष्टो कहते हैं गाइज, बी नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन होगा भवान वप्ति का कर्मवाच्य क्या होगा? भवान वप्ति का कर्मवाच्य क्या होगा? 73 नंबर। देखिएगा, भवान वप्ति का कर्मवाच्य भवता उप, उपयते होगा। क्या होगा? भवता उपयते, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, शिशुपाल शिशुपाल वधम महाकाव्य की कथा वस्तु विभाजित है। शिशुपाल वधम महाकाव्य की कथा वस्तु विभाजित है किसमें है? अंकों में, सर्गों में, अध्यायों में, पर्वों में। 74 नंबर।
शाबाश। साथियों, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। कल भी क्वेश्चन आया था आपका, ठीक है। इसका जो आंसर दिया था आप लोगों ने वो दिया था सर्गों में। सही आंसर होगा सर्गों में, डी बी नंबर। इसके बाद होगा राजा ब्रह्मा ब्रह्माण्याम गम ददाती। वाक्य में रेखांकित जो है आपका, जैसे ब्रह्मायाम लिख रखा है आप लोगों से, तो ये जो है आपका रेखांकित शब्द जो लिख रहा है, इसमें संज्ञा आप लोगों को बतानी है साथियों। चलिए, ब्रह्माण्या, इसमें आपको बताना है 75 नंबर में। आंसर हो जाएगा संप्रदान। क्या होगा साथियों? संप्रदान होगा। अगले क्वेश्चन के साथियों हम लोग बात करेंगे निम्नलिखित में से किसका संबंध उत्तर रामचरितम से नहीं है। उत्तर रामचरितम से नहीं है। देखिएगा, हाँ बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है आपका ये वाला, शाबाश। तो हम लोग जो है डी नंबर की तरफ जाएंगे, अष्टपदा नांदी, हमारा जो नंबर होगा डी नंबर सही होगा। आगे बात करेंगे गद्य काव्य के कितने भेद होते हैं। गद्य काव्य के कितने भेद होते हैं साथियों? शाबाश, तो दो ही भेद होते हैं साथियों। यहाँ पर आंसर क्या होगा? गद्य काव्य के भेद जो है वो दो ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका, आ, दुखातीत में कौन सा समास है? दुखातीत में कौन सा समास होगा? शाबाश, चलिए बहुत बढ़िया, तत्पुरुष समास, बिल्कुल सही बात है। तत्पुरुष समास आप लोगों का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। जैसे कि मैंने इसका विसर्ग मतलब आ, समास विग्रह कैसे होगा इसका, देखो समास विग्रह करके देखो, दुखम अतीत है, ठीक है, इस तरह से होगा आपका, तो तत्पुरुष समास हो गया इसका। संधि है, संधि है। अब देखिए अगर मैं संधि की बात करूंगा तो दो वर्णों के यानी कि दो जो विसर्ग होता है, कहने का मतलब ये हो संधि आपके तीन प्रकार की होती है दोस्तों, स्वर्ग, व्यंजन और विसर्ग। और इनके निकट आने से जो मेल आ, मतलब वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, संधि कहते हैं। और इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों क्या होगा, ठीक है बढ़िया शाबाश, संधि वर्णविधि, यानी कि आंसर जो होगा आपका वर्ण विधि, यानी कि बी नंबर आप लोगों का हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग। बहुत बढ़िया साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा नाट्य में कितने रस होते हैं। नाट्य में कुल जो होते हैं वो आठ रस होते हैं। कौन कौन से लिख सकते हैं आप लोग। नंबर एक पर जो होता है आपका कौन सा होता है साथियों, श्रृंगार। नंबर दो पर हास्य लिख लीजिए। नंबर तीन पर करुण, रौद्र, वीर, भयानक और आपका विभत्स, और इसके बाद अद्भुत होता है। तो आठ आप लोग लिख लीजिएगा, आठों के नाम मैंने आपको बता दिए। फिर से बताऊं, श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स एवं अद्भुत, ये आपके आठ रस होते हैं। इसके बाद होगा निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य क्या होगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य साथियों आप लोगों को बताना है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं भाई।
हरि वैकुंठम उपवसति, हरि ही वैकुंठम अनुवसति। अरे दोनों सही है ये तो। हरि वैकुंठे वसति, उपयोग सभी शुद्ध है। तो साथियों यहाँ पर उपयोग सभी शुद्ध हैं, डी नंबर हम लोग लगाएंगे। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, Sanskrit में कितने लकार हैं? Sanskrit में कितने लकार हैं, मैं इनको लिखा देता हूँ आज आपको, ठीक है। देखो Sanskrit में कितने लकार हैं लिख लीजिए। देखिए आप लोग लिखेंगे लट, लट लकार, लिट लकार, ठीक है, लुट लकार, और आपका लट लकार, लट लकार, लेट लकार, लोट लकार, ठीक है। और आगे को लिख दीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा लड लकार, लिड लकार, लुड लकार और लड लकार। कितने हो गए? One two three four five six seven eight nine ten. तो कितने होते हैं दोस्तों? दस होते हैं। हमारा जो आंसर होगा डी नंबर होगा, ठीक है। साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, लाघिमा की व्युत्पत्ति हेतु ठीक विकल्प आपको चूज करना है। यहाँ पर मैं पहला ऑप्शन पढ़ लेता हूँ, लघु प्लस इम नीच। तो दोस्तों हमें पहला ऑप्शन ही सही लग रहा है, इस पर हम लोग लगाएंगे। इन्हें से तात्पर्य क्या होगा? इन्हें से तात्पर्य क्या होगा दोस्तों? इन्हें मीन्स होता है आपका स्वामी, यानी कि स्वामी से तात्पर्य होगा आपका। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, जल्दी जल्दी हम लोग कर लेते हैं। कहीं निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को छांटना है। चलिए आप लोग थोड़ा सा इसके बारे में सोच विचार कीजिएगा, कौन सा हो सकता है 85 नंबर में, ठीक है। चलिए ये तो पता है भाई सह, शह शुरू में आएगा, सही है, ठीक है। शह कश्चन साधु पश्यति, यानी कि सही आंसर होगा डी नंबर। इसके बाद रहेगा क्वेश्चन आपका, कृदंत की संज्ञा होगी। कृदंत की संज्ञा क्या होगी? प्रत्यय, धातु, संयोग और प्रतिपादक। साथियों बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन होगा आपका। प्रतिपादक जो है वो कृदंत की संज्ञा है, यानी कि डी डी नंबर आपका। इसके बाद क्वेश्चन रहेगा, अधीत शब्द की व्युत्पत्ति का ठीक विकल्प आपको चूज करना है। अधीत शब्द की व्युत्पत्ति का ठीक विकल्प आपको चूज करना है साथियों। चलिए बताइए आंसर क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन का, अधि, अधि प्लस इड प्लस कर्त्व, ठीक है। चलिए इसका जो आंसर होगा सी नंबर होगा। इसके बाद जो क्वेश्चन बनेगा आपका, क्रिया से कौन उक्त होते हैं? क्रिया से कौन उक्त होते हैं साथियों, 88 नंबर की बात करेंगे हम लोग। तो कर्ता, कर्म तथा भाव, इन सभी क्रिया से उक्त होते हैं, यानी कि हमारा जो आंसर होगा डी होगा। इसके बाद होगा अलम श्रमेण, इस वाक्य में कौन सी विभक्ति किस कारक से होते हैं या किस कारण से है। दोबारा से पढ़ लीजिएगा, अलम श्रमेण इस वाक्य में कौन सी विभक्ति किस कारण से है, किस कारण से है। चलिए मैं आपको बता देता हूं, अलम श्रमेण में श्रम कारक है, ध्यान रखिएगा, श्रम कारक करण है, सॉरी करण की बात कर रहा हूँ, कारक आप लोगों से पूछा है यहाँ पर, कारण में मैं बार बार जो है ना कारक बोल रहा हूँ, लेकिन कारक नहीं है यहाँ पर, कारण है, ठीक है, कारण से है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, अलम श्रमेण में श्रम करण है, अतः इसमें क्या हो जाएगा आपका, इसमें हो जाएगा कृत करणीयमस्तु ये वाला, मतलब कृत कर्णयोस्त्रत्या, यानी कि तीसरा ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाता है साथियों 89 का। और नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, ब्रह्मांड शब्द का सप्तमी एक वचन में रूप क्या होगा साथियों? वेरी सिंपल क्वेश्चन। तो ये होगा आपका ब्राह्मणी। क्या होगा? ब्राह्मणी आपका यहाँ पर हो जाएगा पहला ऑप्शन। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक करना, वरना कोई बात नहीं है। Thank you so much, bye bye.